और दोस्तों अभी अभी एक बड़ी खबर आई है। जी हाँ, बात तो दुखी करने वाली है, लेकिन बताना तो पड़ेगा। आपने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा है कि अब कादर खान नहीं रहे। जी हाँ दोस्तों, कादर खान की मृत्यु हो गई है। आइए फटाफट से आपको ये पूरी खबर बता देते हैं। दोस्तों, बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर कादर खान का इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया है। हालत गंभीर होने पर उन्हें कुछ ही दिन पहले अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। उन्हें सांस लेने में दिक्कत थी। आपको बता दें, जब उन्हें सांस लेने में दिक्कत होने लगी तो उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था। पिछले कुछ दिनों से उनका इलाज कनाडा में चल रहा था। आपको बता दें, कादर खान के बेटे सरफराज ने खुद इस बात की पुष्टि की है कि कादर खान अब हमारे बीच नहीं रहे। आपको बता दें, कादर खान को एक ऐसी बीमारी थी जिसकी वजह से उनके दिमाग ने काम करना बंद कर दिया था। आपको बता दें, कादर खान की आखिरी फिल्म 2015 में आई थी जिसका नाम दिमाग का दही था। तो आइए आपको बता देते हैं कि कादर खान का निधन कब हुआ है, लेकिन उससे पहले हम आपको कहना चाहेंगे कि आप भी कादर खान के बारे में जो कहना चाहते हैं उसे comment में लिखें। और कादर खान जी के मृत्यु को लेकर आप अगर ताजा अपडेट चाहते हैं तो इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल का आइकन आएगा, उसे भी दबा दें। दोस्तों आपको बता दें, कादर खान की मृत्यु की खबर बिल्कुल अभी अभी आई है। आपको बता दें, नव भारत टाइम्स पर कादर खान के निधन की खबर दस बज के छत्तीस मिनट सुबह में लगाई गई है। आपको बता दें, इसकी अभी कोई खास डिटेल नहीं आई है कि कादर खान की मृत्यु एग्जैक्ट किस वक्त हुई है। बस बेटे सरफराज की तरफ से पीटीआई में हुई बातचीत में ये साफ किया गया है कि कादर खान जी अब हमारे बीच नहीं रहे। इसका अगला कोई जैसे ही अपडेट आएगा हम आपको बताएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दें ताकि वो लोग भी कादर खान को श्रद्धांजलि दे सकें। आप भी अपनी बातें comment में जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।